होटल कारोबार में अपनी अलग पहचान बनाने वाले और प्रस्य दोद्योगपती गोतम कपूर की माता व मदन कपूर की धरमपत्नी उर्मिला देवी कपूर अपनी सांसारिक यात्रा पूर्ण कर प्रभुचर्णों में जाविराचे हैं उनकी आत्मिक शांती है तू श्रधांजली सबाका योचन मॉडल टाउन स्थित उनके निवास स्थान पर किया गया इस मौके पर दनिक सवेरा के मुख्य संपादक शीतल विज संयोक्त संपादक अभिशेक विज नरेश मितल नरेश गुजरा मेर जगदीश राज राजा पूर्व मेर राकेश राठोर उत्तम हिंदू के मुख्य संपादक इर्विन खन्ना सुरेश शर्मा सुशांत शर्मा सुदर्शन शर्मा नरेश शर्मा करन मलहुत्रा महेंदर पाल शूर प्रसेद्धु द्योगपती पूर्नीमा बेरी परमिंदर बेरी जगमीत सिंग बरा बेटिया राधना दामाद मनु महिता के इलावा राचनितिक समाचिक और धार्मिक तथा व्यपारिक वरक से जुड़े लोगों ने उन्हें नमांखों से शर्धान जली बेंड की आख नहारे ऐसी दात तेरी प्रभ ऐसी दात तेरी प्रभ मेरे कारज सगल सवारे सत गुर मेरा सदा द्यारा मोहे दीन का राभ लिया मोहे दीन का राभ लिया उनने दाह साहिब मन मिला सरन पया नानक सोहे राभ पुर्ण धान साहिब मन मेरा सरन पया नानक सोहे राभ सरन पया नानक सोहे राभ सत गुर मेरा सदा द्यारा मोहे दीन का राभ लिया मोहे दीन का राभ लिया सत गुर मेरा सदा द्यारा मोहे दीन का राभ लिया मोहे दीन का राभ लिया मोहे दीन का राभ लिया बलहार गुर अपने द्योहाणी सद्वार जिसके सिरी पुत्तु स्वामी बलहार गुर अपने द्योहाणी सद्वार जिन मानस्ते देरते किये करत न लागी वारू जी सोचंदा युगवै सून दिचड़े हजार एते चानन हुद्याँ गुर्विन कोर यंधार गुर्विन कोर यंधार सत्गुर्वोई द्याँ तांसर्दापूरिये सत्गुर्वोई द्याँ ना कबुं चूरिये ना कबुं चूरिये मेरे राम लाए तू संता का संत पे मेरे राम लाए तू संता का संत पे तेरे से लक को वो किछना ही तेरे से लक को वो किछना ही मेरे राम लाए तू संता का संत पे मेरे राम लाए तू संता का संत पे जिसके सिर उपर तू स्वामी जिसके सिर उपर तू स्वामी सो दुख कैसा पावे जिसो दुख कैसा पावे बोल न जाने माया मद माता बर्ना चेत न आवे कि बरनाचीत नयावे, बरनाचीत नयावे, मेरे राम राए, तु संतां का संत तेरे परम सुपकार जो गुरु स्वार्य संगत साथ संगत जीयो, प्यार ना लाखो सत्नाम स्री वाह गुरु, गुरु महराजी दिये पार किरपा वर्ष रही है, साध्य सार्य ते, जवार जसी अपने पूज, माता उर्मला देवी कपूर जी, जीवन साथी श्री नदम कुपोग जी, और उन्हानों श्रनादिलियां अपन करन वास्ते, जो उन्हाने अपने जीवन दे अंदर अपने पुरवार नो, अपने आण, गुवांट नो, अपने हमसाया नो, यसी यत्याज सारे कत्र होए हां, गुरु महराज गिर्पा करे, उस विश्री आत्मा नो, सदीव कार ले अपने चर्णों विचे निवास बक्षे, पिछे परवार नो, जो उवाई गुरु जी रजाव वरत रही है, उस विचे राजी रहें दी समरतर बक्षे, तो गुरु स्वारी साथ संगत जी हो, अजदा इसारा समादम का पूर पुर्वार वदों अजयोजत होया है, आप जी सारे सज्जन उननों शिर्नाजनियां अर कर्ण वास्ते एते हाजरों है हो, तो सज्जनों जदों कोई इस तरह हम साए, हम दर्दीली हाजरों देने, ते जड़ा कोई विचोड़ेदा गम होंदा है, ओ कट जानदा है, ते मन दे अंदर होसला फजाई हो जान दिया है, और असी उसकाल बुर्ख दे पाने नूं मनन दे समरत्थ हो जानने हाँ, परवार कोई जीवन साथी कोई अपना जीवन साथी बिच्ड़िया, परवार कोई एक माँ बिच्ड़ी, माँ, केंदे माता दा जो एक माँ दा भात्म है, जो परवार दे अंदर उसदी कलना दिया है, वो बहुत उत्रम दिया है, क्योंके सारा परवार उना दी सक्यान तार्म करके अपना जीवन सुखी बनांदा है, पिड़ें दा जीवन भी सुखी बनांदा है, गुरु स्वारी साथ संगत जी ओ जिना ने महादा महत्तम समझया है उना नो इस गलता पता है कि एक माँ आम तोरते इस्री नो से इस्तरा को समझ दे है जिस्तरा शायद साथे डालों मरतना नालों कमज़ोर नो दिया है पर ऐसा नहीं है सानु साथे रिष्या मुनिया ने महादा नो दरसाया है सानु उस गल नो समझ दाना चाहिदा है I think the fact that most of us here call Ammi Ammi just goes to show how meaningful of a person and how with some of the things I'm gonna miss the most I'm gonna miss I'm gonna miss Ammi's smile every time I walk in through those doors I'm gonna miss Ammi's warm embrace and the feeling of holding her soft hands every time she asks me to update her on what's going on in my life I'm gonna miss Ammi's voice and I'm gonna miss hearing Ammi ask me every time we visit India क्या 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 कहँगे आच, कल, पर्सुम even though the answer is always the same I always ask for the same things बेसन की प्रांती लां पलाव व्केरा चिली चिकन and of course pizza which Ammi is always in disbelief by because we've come all the way from the United States and here we're asking Ammi for pizza but Ammi's pizza was always the best and that part of Ammi I think will still live on through Jogh Singh and Suresh and hopefully with practice through me. Begin to talk about Ammi, I want to express gratitude. Jogh Singh, Suresh, जिस प्यार से, जिस मेहनत से, जिस दिल से आपने Ammi का ख्याल रखा, हम सब के पास लफ्स नहीं है, थांक यू कहने के लिए, जितना ही प्यार आपने उनको दिया, उसे कहीं जादा प्यार आपको में. मेरी ये प्राट्मा है कि Ammi का प्यार, Ammi की आवाज, Ammi के खुश्बू हमेशा आपके दिल में रहें, और उनका आशीरवाद हमेशा आपके सर पे रहें. Now about our Ammi, how does one even begin to sift through a lifetime of beautiful memories and unconditional love into a tribute? Ammi had a spark. I was a little girl at school when I knew I had a mother like no other. I saw it everywhere, in the eyes of my friends, my teachers, shopkeepers, doctors and family. I remember once Ammi was called to school because I was in trouble. The teachers wanted to complain about me. Ammi was at school and the next thing I know, instead of complaining about me, she was being invited to be the judge of the school cooking competition next week. I could tell even then that Ammi was special, always ahead of her times. Ammi was one of the first women in Jilanda to drive a car. She topped her mathematics exam and matriculation in the entire state of pre-partition Punjab. She enriched our lives with Tagore, Tolstoy, Hugo. Her love for Rabindranath Tagore led her to learn Bangla at the age of 59. It didn't stop there. Ever the trailblazer, she started to learn Urdu at age 84. In the beginning, her tutor gave her a page of homework. When he came back, she had done 15 pages of homework. The next day when he came again, gave her one page, she had another 15 pages ready. He said, Benji, holly holly karo, inni koi jaldi nahi hai, holly holly karo, sab pakka ho jaega. And what do I say about you, dear Ammi, our magical storyteller, who would take us back to an enchanted childhood, where we vividly felt the joy, the pain, the excitement and naughtiness of little Ammi. And what do I say about you, dear Ammi? And what do I say about you, dear Ammi?